Hello dear students, I hope all are fit and fine. Let's start our today's new lesson, our first school. प्यारे बच्चों, जब फ़र्स्ट स्कूल की बात आती है तो आप लोग अपने स्कूल का नाम याद करते होंगे कि सबसे पहले आप किस स्कूल में एडमिट हुए थे, कहाँ पर आपने एडमिशन लिया था, है ना? आपके फ़र्स्ट स्कूल का नाम आपको याद आता होगा, वहाँ की पिक्चर आपके माइंड में आती होगी। बट आपका जो फ़र्स्ट स्कूल है वो क्या है? आपकी फैमिली है। जो अभी आपके माइंड में फ़र्स्ट स्कूल की जो पिक्चर आई है वो आपका सेकंड स्कूल है। फ़र्स्ट स्कूल जो होता है वो होगा हमारी फैमिली। अब जहाँ से भी हम सीखते हैं स्कूल में हम क्या करते हैं? लर्न करते हैं, सीखते हैं, स्टडी करते हैं, है ना? बहुत सारी चीज़ें हमें सीखने को मिलती हैं। तो फैमिली भी एक ऐसा प्लेस है, एक ऐसी जगह है जहाँ से हमें बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं और सबसे पहले हम अपनी फैमिली से ही सीखना शुरू करते हैं। अब बच्चा न्यूबॉर्न बेबी होता है, उसको तो कुछ नहीं पता होता क्या सही है क्या गलत है, तो वो कहाँ से सीखता है? बॉर्न होने के बाद एकदम से तो स्कूल नहीं डालते ना, नहीं जाता ना एकदम से तो स्कूल। तो बहुत सारे स्कूल आने से पहले बहुत सारी चीज़ें सीखता है, कैसे बैठना है, कैसे विश करना है, किसको क्या कहना है, कहाँ जाना है, कौन सी जगह सही है, क्या सही है क्या गलत है, बहुत सारी चीज़ें उसको पता होती हैं। तो वो कहाँ से पता होती हैं? ऑब्वियसली अपनी फैमिली से, है ना? अपनी फैमिली में जो मेंबर्स हैं वो सिखाते हैं, अपने पेरेंट्स हैं, ग्रैंड पेरेंट्स हैं, है ना, कजिन्स हैं, अंकल आंट हैं, ये सब जो फैमिली मेंबर्स होते हैं इन सबसे हम सीखते हैं। और हमारी फैमिली के बाहर से भी हम सीखते हैं, जो हमारा सराउंडिंग्स है, हमारे नेबर्स हैं, हमारे पड़ोस में से हम बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं, ठीक है। तो today we will read about the first school, that is our family. So let's start. We learn so many things when we come to school. तो जब हम स्कूल में आते हैं तो बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं, है ना? स्कूल में से बहुत कुछ सीखते हैं हम। बट डू you know, क्या आप जानते हैं which is our first school, कि हमारा फर्स्ट स्कूल कौन सा है? अभी मैंने बताया ना, yes it is our family. हमारा फर्स्ट स्कूल क्या है? हमारी फैमिली है, हमारा परिवार है। We learn so many things from our family. हम बहुत सारी चीज़ें जो हमारी फैमिली से सीखते हैं। Much before we learn from anywhere else. और कहीं से सीखने के, जहाँ और कहीं से ज़्यादा हम अपनी फैमिली से सीखते हैं। This is because we are so close to our family और यही वजह है कि हम अपनी फैमिली के बहुत ज़्यादा क्लोज हैं। यानी कि एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, एक दूसरे के बिल्कुल पास हैं। But we really never give it a thought लेकिन हम रियल में कभी भी ऐसा सोचते नहीं हैं। नहीं सोचते ना हम कभी। आपने सोचा कभी आपके फ़र्स्ट स्कूल आपकी फैमिली है, आप फैमिली से कितना कुछ सीखते हैं? क्या क्या आपकी फैमिली ने आपको सिखाया? कभी सोचा आपने ऐसा बैठकर? नहीं सोचा ना? Let's think about our family चलो अपनी फैमिली के बारे में आज सोचते हैं एंड टॉक अबाउट it और इसके बारे में बात करते हैं कि हमने अपनी फैमिली से क्या क्या सीखा है। Now draw और paste a picture of your family अब आपको यहाँ पर अपनी फैमिली की पिक्चर या तो ड्रॉ करनी है या अगर जॉइंट फैमिली की पिक है आपके पास तो आप उसको पेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए। Who all are there in your family अब आपकी फैमिली में कौन कौन है? तो आपको पता है राइट their names अब उनके नाम आपको लिखने हैं and how they are related to you और वो आपसे कैसे रिलेट हैं? आपसे उनका क्या संबंध है? क्या आपका, आपसे नाता है उनका? तो यहाँ पर आप नाम लिखेंगे, मान लो आपने संतोष लिखा है, मैं एक नाम लिखती हूँ। ठीक है फ़र्स्ट पे आपने मान लो संतोष लिखा है तो संतोष के साथ आपका रिलेशनशिप क्या है? और मान लो आपकी वो सॉरी मदर हैं तो आप अपनी मदर का नाम लिखेंगे और आगे लिखेंगे मदर। ऐसे ही फादर का नाम लिखेंगे, आगे लिख देंगे रिलेशन का आपके साथ फादर। ऐसे ही brother sister grand mother grand father सभी का आप नाम लिखेंगे, ठीक है? Name and relationship. Next see write the relationship between any two members of your family. अब फैमिली के किसी भी दो मेंबर्स का आपको रिलेशनशिप लिखना है, लाइक हस्बैंड वाइफ, ठीक है, ब्रदर सिस्टर, यानी कि आपको दो नाम लिखने हैं यहाँ पर। मान लो आपने आपके पापा का नाम लिख दिया, ठीक है, यहाँ पर आपने फादर का नाम लिख दिया, यहाँ पर आपने मदर का नाम लिख दिया, और ये इनका रिलेशनशिप क्या है, ये है हस्बैंड और डैश में डाल के लिख देंगे वाइफ, ठीक है, फादर मदर का नाम लिखेंगे, आगे लिखेंगे हस्बैंड वाइफ। ऐसे ही आप अपना नाम लिख सकते हैं, अपने ब्रदर का नाम लिख सकते हैं और आगे लिखेंगे ब्रदर सिस्टर। ऐसे ही ग्रैंडफादर का नाम, ग्रैंड मदर का नाम और आगे लिख देंगे हस्बैंड वाइफ, क्योंकि वो दोनों आपस में क्या है, हस्बैंड वाइफ हैं, ठीक है। ऐसे ही अंकल आंट का लिखेंगे तो वो भी क्या आपस में हस्बैंड वाइफ हैं, तो उनका आपस का रिलेशनशिप लिखना है, ठीक है। Got it.
नेक्स्ट देखो, What do your family members call you lovingly? Lovingly का मतलब होता है प्यार से। तो आपके फैमिली मेंबर्स आपको प्यार से क्या बुलाते हैं, तो आपको यहाँ लिखना है। अब जैसे किसी का नाम मान लो सोनिया होता है, ठीक है, सोनिया किसी का नाम है तो प्यार से कई बार फैमिली वाले सोनू बुलाते हैं। तो ऐसे ही आपको लिखना है कि आपका नाम आपको लविंगली आपके पेरेंट्स क्या बुलाते हैं, आपकी फैमिली में आपको प्यार से क्या बुलाया जाता है। Do you have a pet name? क्या आपको कोई पेट नेम है, क्या आपका कोई प्यार वाला नाम है? How do you call your family members? और आप अपने फैमिली मेम्बर्स को किस तरह से बुलाते हैं, क्या कहकर बुलाते हैं? Look at the picture carefully. अब ध्यान से पिक्चर की तरफ देखो। अब जैसे देखो मदर फादर को अलग-अलग बुलाने का तरीका है फैमिली में। अब जो हमें सिखाया जाता है हम वैसे ही बुलाते हैं। अब हम माँ पापा भी कहते हैं, ठीक है, माँ पापा कहते हैं या मम्मी पापा कहते हैं, मोम डैड कहते हैं, ठीक है। तो ये होता है कि हम बड़ों को कैसे बुलाते हैं। हम ग्रैंडफादर होते हैं, हम दादाजी कहते हैं, दादू कहते हैं, ठीक है, ग्रैंडपा कहते हैं। तो ये आपको बताना है, ठीक है, कि किस तरह से आप अपनी फैमिली को बुलाते हैं। Two person in the picture look a lot like each other. अब इस पिक्चर में दो लोग ऐसे हैं जो एक दूसरे के जैसे बिल्कुल दिखाई देते हैं, ठीक है, एक दूसरे के जैसे हैं। How do you think they are related? अब वो किस तरह से रिलेटेड है एक दूसरे से, क्या क्या उनका एक दूसरे से संबंध है, क्या नाता है? अब कौन लग रहा है आपको कि जो एक जैसे दिखाई दे रहे हैं? मुझे ये दोनों एक जैसे लग रहे हैं, है ना। अब हो सकता है ये दोनों कौन हो, ये इसकी मदर हो, तो ये माँ बेटा है, ठीक है। Is there any similarity between you and any other member of your family? क्या कोई ऐसा है आपकी फैमिली मेम्बर जो आपसे सिमिलर हो, आपके जैसा ही हो हूबहू, आपसे शक्ल मिलती हो किसी की, ठीक है। In the way you talk, आप जैसे बातें करते हैं आपके जैसे ही बातें करता हो, वॉकिंग करने का जो आपका स्टाइल है सेम हो, या स्माइल एक जैसी करते हो आप, और इवन इन your looks, और दिखने में भी आप जैसा हो। क्या ऐसा कोई फैमिली मेम्बर है आपका जो आपसे हूबहू मिलता हो? विद होम एंड how. अब आपको लिखना है कि किससे आपकी ऐसी शक्ल और सूरत मिलती है और कैसे मिलती है। कि मान लो आपकी शक्ल मिलती है तो आप लिखेंगे कि ग्रैंडफादर मेरे जैसे हैं, तो ठीक है, तो लुक्स लिखेंगे, ठीक है, ही लुक्स लाइक मी। और मान लो उसका वॉकिंग का स्टाइल आपके जैसा है तो आप लिखेंगे ब्रदर की तरह वॉकिंग करते हैं, पापा की तरह वॉकिंग करते हैं, ठीक है, तो वॉकिंग का स्टाइल आपका क्या है वो लिखेंगे।
Let's now read about Anwari's family. अब अनवरीज की फैमिली है, कोई लड़की है, इसके बारे में पढ़ते हैं। The older member of Anwari's family work as dhobis. तो जो उसकी फैमिली के ओल्डर मेंबर्स हैं, ओल्डर मेंबर्स मीन्स जो बुजुर्ग हैं, ठीक है, जो बड़े लोग हैं, घर के जो बड़े हैं, वो क्या करते हैं, धोबीज का काम करते हैं। धोबी हैं वो। यहाँ देखो पिक्चर में दिखाया भी हुआ है, ये देखो कपड़े धो रहे हैं ना। All the members of the family lend a hand in washing. अब यहाँ पर देखो एक शब्द आया है lend a hand. Lend a hand का मतलब होता है बेटा हेल्प करना, ठीक है, सहायता करना हम कहते हैं, सहायता करना। तो जो फैमिली मेंबर्स हैं सभी वो आपस में क्या करते हैं, एक दूसरे की सहायता करते हैं वॉशिंग में, ठीक है, कपड़े धोने में हेल्प करते हैं, ड्राइंग सुखाने में हेल्प करते हैं, एंड आयरनिंग, ठीक है, और आयरन मीन्स होता है प्रेस करना कपड़ों को, ठीक है, ऑफ the clothes. तो कपड़ों को धोने में, सुखाने में और आयरन करने में उनकी हेल्प करते हैं आपस में। अनवरी एंड हर कजिन, तो अनवरी जो है और उसका जो कजिन है Taufiq, are also learning the work done by the family. तो जो फैमिली जो काम करती है और ये दोनों बच्चे भी उस काम को सीखने में, सीखने की कोशिश कर रहे हैं, यानी कि सीख रहे हैं उस काम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, is your family involve in any particular work? क्या आपकी कोई फैमिली किसी पार्टिकुलर मतलब विशेष, ठीक है, क्या किसी विशेष वर्क में, कुछ विशेष काम में शामिल है, कोई ऐसा काम करते हैं? जैसे अनवरी की फैमिली क्या है, धोबीज हैं, क्या आपके फैमिली मेम्बर्स कोई और काम करते हैं स्पेशल कोई? If yes what, अगर ऐसा करते हैं तो क्या करते हैं वो आपको मेंशन करना है, यहाँ पर लिखना है। मान लो होटल है और होटल में हेल्प करते हैं तो आप वो लिख सकते हैं, ठीक है, तो जो भी है आपको यहाँ लिखना है, अगर नहीं है तो आप नो लिख सकते हैं, ठीक है। Do you help the family with the work, क्या आप जो फैमिली जो काम करती है उसमें आप हेल्प करते हैं अपनी फैमिली की? यहाँ पर आप अगर पापा मम्मा ऑफिस जाते हैं तो वो लिख सकते हैं, ठीक है, फर्स्ट वाले में। और यहाँ पर आपको लिखना है कि आप कैसे हेल्प करते हो, अगर किसी स्पेशल काम में अगर आपकी फैमिली इन्वॉल्व है तो आप उनकी हेल्प कैसे करते हैं। आप जो अनवरी है ऊपर वो तो हेल्प कर रही है, सीख रही है काम की कैसे वॉश कर सकते हैं कपड़ों को, सीख रही हैं, तो वो भी हेल्प करती है थोड़ा बहुत, तो आप कैसे हेल्प करते हैं वो आपको मेंशन करना है। नेक्स्ट देखो, we learn many things from our family members. तो हम अपने फैमिली मेम्बर्स से बहुत सारी चीज़ें क्या है सीखते हैं। Anwari and her cousins learn cycling from her uncle. तो अनवरी ने और अपने उसके जो कजिन हैं उन्होंने क्या किया, अपने अंकल से साइकिलिंग सीखी।
You also learn many things from your family तो आपने भी अपनी फैमिली से बहुत सारी चीज़ें सीखी होंगी। व्हाट क्या सीखी हैं? एंड फ्रॉम होम और किससे सीखी हैं आपको लिखनी है। अगर आपने साइकिलिंग सीखी है तो किससे सीखी है वो लिखनी है, ठीक है? अगर आपने कोई और काम सीखा है तो वो आपको लिखना है कि आपने क्या सीखा है और किससे सीखा है। होम का मतलब होता है किन से। Has anyone learn anything from you क्या कि फैमिली में किसी मेंबर ने आपसे भी कुछ सीखा है? अब आप स्कूल आते हो तो बहुत सारी चीज़ें आप स्कूल में सीखते हो। कई बच्चे होते हैं ना, घर जाके बताते हैं कि आज मैंने ये सीखा तो फिर घर मम्मी को, पापा को सिखाते हैं भाई बहन को बताते हैं कि मैंने ये सीखा नया। तो ऐसा कभी हुआ है कि आपने कुछ नया सीखा हो और वो उनको सिखाया हो, वो भी आपको लिखना है। थिंक एंड राइट अब आपको यहाँ लिखना है when I am sad जब मैं सैड होता हूँ I go to my dash मैं अपने मदर फादर जिनके पास जाते हो, आप यहाँ आपको लिखना है, ठीक है? जब आप सैड होते हो तो किसके पास जाते हो? मैं मदर लिख सकती हूँ, ठीक है? जब मैं सैड होती हूँ, मैं मदर के पास जाती हूँ। When I want to know about the past जब मुझे पास्ट के बारे में कुछ जानना होता है कि पहले क्या क्या होता था I go to my grandmother ठीक है? ग्रैंड मदर बताते हैं ना कि पहले क्या क्या होता था then I go to my grandmother when I want to share my secrets जब मैं अपने सीक्रेट्स शेयर करना चाहता हूँ, ठीक है तो किसके पास जाते हैं सीक्रेट शेयर करने के लिए? बड़ों से तो डर लगता है सीक्रेट नहीं बताते हैं अपने, है ना? तो ऑब्वियसली अपने ब्रदर सिस्टर के पास जाते हैं, ठीक है? ब्रदर या सिस्टर लिख सकते हो आप इसमें। When I do something wrong जब मैं कुछ गलत कर देता हूँ I go to my dash जब आप कुछ गलत करते हो तो किसके पास जाते हो? मैं यहाँ पर ग्रैंडफादर लिखूँगी। ठीक है, अब आप जो गलत करते हो, आप कहाँ जाते हो, आपको लिखना है। है ना? नेक्स्ट देखो। Everyone remove shoes their shoes before entering the house अब घर में घुसने से पहले सभी क्या करते हैं, अपने शूज़ को रिमूव करते हैं। रिमूव मीन्स उतारना। अपने शूज़ रिमूव करते हैं। This is the practice in Surekha's family अब सुरेखा है कोई लड़की, उसकी फैमिली में ऐसा करते हैं। उसकी फैमिली जो मेंबर्स हैं, वो अंदर आने से पहले बाहर ही अपने शूज़ को रिमूव कर देते हैं, उतार देते हैं। सम ऑफ़ सुरेखा's फ्रेंड अब कुछ सुरेखा के फ्रेंड्स हैं एंटर हर हाउस उसके घर में आते हैं विदाउट रिमूविंग their shoes अपने शूज़ को बिना रिमूव किए, यानी कि ऐसे कैसे आ जाते हैं। Surekha's grandfather gets angry at that तो सुरेखा के जो ग्रैंडफादर हैं, वो एंग्री हो जाते हैं एंग्री मीन्स गुस्से में, ठीक है? जब उसके फ्रेंड्स ऐसे ही अंदर आ जाते हैं तो जो रेखा के ग्रैंडफादर है, वो गुस्सा हो जाते हैं। Are there Sorry, are there any particular practice followed by your family? क्या आपकी फैमिली में भी ऐसा कुछ होता है जैसे सुरेखा की फैमिली में हुआ? What are those? कौन से कौन सी प्रैक्टिसेस ऐसी हैं? ठीक है, आप क्या क्या करते हो अपनी फैमिली में? ये हो सकता है बहुत सारी फैमिलीज में ऐसा भी होता है ना शूज़ रिमूव करने का कि बाहर ही शूज़ रिमूव करके आओ। अब ऐसा क्यों होता है, आप सोच के देखना, ठीक है, क्यों करते होंगे ऐसा? अभी भी हम करते हैं ना, कोरोना की वजह से तो हम बाहर ही निकाल के आते हैं शूज़ ना, बिल्कुल आदत ही हो गई है ना, बाहर की चीज़ें बाहर ही हम छोड़ते हैं ना, शूज़ जैसे बाहर इधर उधर घूम के आते हैं, हम बाहर ही निकाल देते हैं शूज़, तो बहुत अच्छे से हमें इसकी तो आदत हो चुकी है। ये आप लिख सकते हैं। और कौन से कौन से काम है जो करते हैं आप लोग? कई फैमिलीज़ में ऐसा होता है बाहर से आने के बाद हैंड वॉश भी बाहर ही करते हैं, अंदर नहीं आते हैं। तो और कौन से कौन से ऐसे काम हैं जो आप लोग करते हैं, स्पेशल जो करते हैं वो आपको यहाँ लिखना है। अब शूज़ रिमूव करने का बेटा क्या होता है, हम बाहर जाते हैं ना, इधर उधर पता नहीं कैसी कैसी जगह पे जाते हैं, तो नीचे हमारे पाँव के क्या है बहुत सारे जर्म्स, कीटाणु बहुत सारे होते हैं। अगर हम ऐसे कैसे अंदर आ जाते हैं उन्हीं शूज़ से, तो वो जो कीटाणु हैं हमारे घर में एंटर होते हैं, घर से हमारे खाने में आएँगे, ठीक है, बिस्तर पे जाएँगे तो उधर हमारे हाथ लगेंगे, खाना बनाएँगे, किचन में जाएँगे और उससे हम बीमार हो सकते हैं, ठीक है। तो इस वजह से भी बहुत सारी फैमिलीज़ क्या करती हैं, अगर बाहर से आए हैं तो शूज़ को बाहर ही रिमूव करते हैं, ठीक है। और, और भी हो सकता है, अब आप पूछना अगर आपकी फैमिली में ऐसा है कुछ बाहर शूज़ रिमूव करने होते हैं तो पूछना कि ऐसा क्यों करते हैं। मेरे हिसाब से यही रीज़न होगा, ठीक है, कि बाहर से जो कीटाणु है वो हमारे घर में जो वायरस है वो अंदर एंटर ना करें। अब आप अपनी फैमिली मेम्बर से पूछना अगर ऐसा कुछ है तो वो लोग ऐसा क्यों फॉलो करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, which practices you and your family do to keep your house and the surroundings clean. अब आप अपने हाउस को और अपने सराउंडिंग्स मतलब आप आसपास, अपने आसपास की जगह को साफ साफ रखने के लिए क्या क्या करते हो, यहाँ आपको लिखना है। नेक्स्ट में लिखना है, does any member of your family have any particular habit like laughing loudly और singing when they are happy. क्या कोई ऐसा फैमिली मेम्बर्स है जो बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसता है जब वो बहुत खुश होते हैं, या तो वो ज़ोर ज़ोर से हंसते हैं या फिर वो सिंगिंग करते हैं, गाना गाते हैं। क्या कोई ऐसा फैमिली मेम्बर है? आप भी करते होंगे जब बहुत ज़्यादा खुश होते हैं तो गाने गुनगुनाते हैं। मम्मा को बहुत खुश देखा तो कैसे देखा? जब मम्मा बहुत खुश होते हैं तो क्या करते हैं, पापा क्या करते हैं, देखना आपको, ठीक है, ऑब्जर्व करना है वो क्या करते हैं, उनसे पूछना है। जब वो बहुत खुश होते हैं तो क्या करना चाहते हैं, फिर आपको क्या करना है, इमिटेट करना है, उनकी नकल करनी है। इमिटेट का मतलब क्या होता है, नकल करना। तो आपको उनकी नकल करके देखना है कि वो कैसे करते हैं जब वो खुश होते हैं। नेक्स्ट है, how do you show respect to elders in your family. अब आप अपनी फैमिली में अपने एल्डर्स को कैसे रिस्पेक्ट देते हैं? रिस्पेक्ट का मतलब आदर देना, सम्मान देना। तो आप किस तरह से आदर देते हैं उनको, रिस्पेक्ट कैसे करते हैं फैमिली मेम्बर्स की?
Look around to see how other shows respect. अब दूसरों से देखो, दूसरे कैसे रिस्पेक्ट देते हैं, अपने आस पड़ोस में देखो, अपनी फैमिली में अपने भाई बहन को देखो, है ना, वो किस तरह से रिस्पेक्ट देते हैं और आप किस तरह से रिस्पेक्ट देते हैं। विश करते हैं उनको अच्छे से, जो काम करते हैं वो काम करवाते हैं उनसे, जो भी कहना उनको होता है वो आप पूरा करते हैं कि ये कीजिए वो कीजिए, ठीक है। तो आप किस तरह से हेल्प करते हैं, किस तरह से रिस्पेक्ट करते हैं। अब देखो आपके मान लो ग्रैंड मदर ने कहा कि जाओ मेरे लिए ये सामान ला दो, तो वो भी रिस्पेक्ट, अगर हम अच्छे से उठ के उनको वो सामान दे दे देते हैं तो वो भी रिस्पेक्ट है उसके लिए, है ना। रिस्पेक्ट अगर हम मना कर देंगे तो वो तो डिसरिस्पेक्ट हो गया, इसका मतलब तो हम उनका रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं। अगर हम अच्छे से उठ के हाँ जी बोल के उसको सामान ला के देते हैं उनको, तो वो भी उनके लिए रिस्पेक्ट हो गया। When the old were young, अब जो ओल्ड हमारे हैं, जो हमारे बुजुर्ग हैं, जो हमारे बड़े हैं, जब वो यंग थे, जवान थे जब। Ask any older member of your family to tell a funny incident of her or his childhood. अब जो हमारे बड़े हैं वो भी तो कभी बच्चे थे ना, अभी बड़े हो चुके हैं लेकिन पहले वो भी बच्चे थे। तो आपको क्या करना है, अपने किसी ओल्डर मेंबर से पूछना है कि उनका कोई एक फ़नी इंसिडेंट बताओ, एक कोई ऐसी घटना बताओ जो मज़ेदार हो, ठीक है। उनके बचपन की कोई भी घटना पूछनी है जो बहुत ही मज़ेदार हो, पता करनी है आपको, ठीक है। और यहीं तक कहाँ हमारा लेसन था। I hope आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। ना समझ आए तो आप कमेंट करके पूछ लेना, जो भी क्वेश्चन आपको पूछना हो लाइव क्लास में पूछ लेना, ओके। चलो बाय बाय, टेक केयर।